रूस युक्रेन युद्ध के बीच अमेरिका में राश्पती चुनाव होना है। रूस युद्ध के बीच अमेरिका में रूस युद्ध की एक मशीन है जिसने अतीत में शक्तिशाली आकर्मन कारियों को हराया है। इसके अलावा ट्रम्प का कहना है कि वो 24 घंटे के भीतर युक्रेन युद्ध को खत्म कर देंगे। बशर्ते वोटर्स उन्हें दोबारा से राश्पती भवन में बठा दें। ट्रम्प ने आगे कहा कि युरोपिय देशों का इस युद्ध में ज्यादा हिस्सा है इसलिए उन्हें युक्रेन को समर्थन के लिए अमेरिका से ज्यादा पैसा देना चाहिए। इसके अलावा ट्रम्प ने ये भी कहा कि हमारे बीच एक समुद्र है उनके बीच समुद्र नहीं है आपको पता है कि उन्होंने पैसा क्यों नहीं दिया क्योंकि किसी ने उनसे ऐसा करने के लिए कहा नहीं। मुझे डर लगता है, मुझे बहुत बुरा लगता है। ये याद रखें कि आप रूस में एक युद्ध मशीन के खिलाफ हैं। उन्होंने हिटलर को हराया, उन्होंने नेपोलियन को हराया। हालकि ये पहली बार नहीं है जब टरंप ने युकरेन के खिलाफ मोर्चा खोला हो, बलकि चुनाव परचार की शुरुवात से पहले ही डॉनल्ड टरंप लगतार युकरेन का राशन पानी बंद करने की मांग कर रहे हैं। और यही वज़े है कि अमेरिकी संसद में उनकी पार्टी के संसदों ने युकरेन को दिये जाने वाला 60 अरब डॉलर का मिलिटरी पैकेज पास नहीं होने दिया। वही दूसरी तरफ राश्पती बाइडन की पार्टी युकरेन को मदद जारी रखने के पक्ष में है। बाइडन का कहना है कि युकरेन को हत्यार सप्लाई जारी रखने से भविश्य में रूस के साथ सीधा संगर्ष नहीं होगा। लेकिन अगर रूस युकरेन को हरा देता है तो वो किसी नेटो देश पर हमला करेगा जिससे अमेरिका को इस युद्ध में सीधे तोर पर अपनी सेना भेजने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। लेकिन वहीं रूस के राश्पती इस बात से इनकार कर चुके हैं कि उनका किसी नेटो देश से जमीनी विवाद नहीं है और ऐसे में नेटो देश पर हमला करने की कोई संभावना ही नहीं बनती।